नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने वीडियो के थंबनेल में देखा कि आज हम बात करने वाले हैं कि उन्नत पद्धति से धान की खेती। आप लोगों को मैं तीनों मेथड के बारे में बताया हूँ, पहले श्री विधि के बारे में, उसके बाद डीएसआर के बारे में, उसके बाद आज मैं उन्नत पद्धति के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि उसका मुख्य कार्य बिंदु क्या है, शॉर्ट फॉर्म में मैं बता दे रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसमें क्या है कि छः इंच गहरी जुताई आपको इसमें करनी पड़ती है और मेड़ पर जो घास रहता है उसको छील के आपको साफ कर देनी है। जैसे कि आप देख रहे हैं पिक्चर में राइट साइड में कि इस पे जो भी मेड़ पर जो घास होता है उसको छील के आपको हटाना होता है। बीज दर इसके लिए जो होता है 10 से 15 किलोग्राम पर एकड़, 10 से 15 किलोग्राम पर एकड़ होता है। बीज की छटाई आपको नमक के घोल विधि से करना बेहतर होगा। इसके लिए आप फफूंदी नाशक दवा एंट्राक्लोर या कार्बेंडाजिम का उपयोग आप कर सकते हैं, दो ग्राम पर केजी सीड या बीजामृत 200 ग्राम पर किलो बीज मिलाकर जो है आपको बीज उपचार करनी है। रोपाई में एक जगह में पौधों की संख्या बिचड़ों की आयु के अनुसार आपको रखनी होगी। इसमें बिचड़ों की आयु अगर 15 से 22 दिन का बिचड़ा आपको है तो एक से दो बिचड़ा आपको लगाना है। अगर बिचड़ा 23 से 30 दिन का है तो दो से तीन बिचड़ा जो है आपको लगाना है। अधिक उपज हेतु कम दिन के बिचड़ों की रोपाई जो है सुनिश्चित करना चाहिए। आपको जो है 15 से 20 दिन वाला बिचड़ा ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग इसमें करनी चाहिए। अधिक उम्र के बिचड़ों को रोपाई टूसा काट कर करनी चाहिए, इससे तना छेदक का प्रकोप जो है कम होता है। आपको इसमें क्या करना है, जैसे कि हम बिचड़ा गिराते हैं और वो तीन से चार पत्ती का हो जाता है, उसके ऊपर से थोड़ा जो है टूसों को काट देना है, जिससे कि उसमें जो भी तना छेदक कीट होंगे वो आपको निकल जाता है और कल्ला भी इससे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में निकलता है। ज़रूरत के अनुसार जो है फसल संरक्षण आपको करना चाहिए और उपज का आकलन जो है इसका ज़रूर करना चाहिए। Thank you. Video अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।